अपने ब्रेकप के बाद एक लटकी होमटाउन में आकर लाइफगार्ड का चौप करती है वहाँ पर एक स्कूल के लटके से उसका अफेर हो गया था अब क्या ये अफेर उस लटके के लाइफ को डिश्ट्राइ करेगा या एक न्यू डारेक्शन देगा ये हम आज के हमारी मुवी दे लाइफ कार्ड ये 2013 की एक होलिवड मुवी में देखेंगे अगर आपको वीडियो अच रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट ज़रू कर दिजेगा अब बिना किसी तरीके एक्स्पिनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ड रते है और हम हमारे मैं गेरेक्ट्र ली को उसके बॉइफरेंड के साथ देख सकते हैं उसे छोड़कर कुछ दिनों के लिए घर जा रहा था उसका बॉइफरेंड इंडिया न est तो इंडिया जा रहा था ली हमारी एक जनरलिस्ट है और ली का बावर ने उसका बॉस भी था एक जगा पर छोटे से टाइगर की डेथ हो गई थी वही पर वो इन्वेस्टिकेशन करने के ले गई किसी आदमी ने एक छोटे से टाइगर को ऐस पेट घर में बंद करकर रखा था उस बेबी ने वहाँ से निकलने के बहुत कोशिश की पर वो निकल नहीं पाया फाइनल उसकी वही पर डेथ हो गए ये स्टोरी सुनने के बाद ली को बहुत ही बुरा लगता है ये सिनारियो उसके लाइफ से पैरलल है उसे आजकल अपनी लाइफ में स्टक लग रहा है वो निकलने के बहुत कोशिश कहती है पर निकल नहीं पाय रही है जब उसका बाइफरेंड वापस आया तो एक दिन उसकी बात उसने सुनी उसे पता चला कि वो अल्रेडी इंडिया में एंगेज़्ट है यही रिजन था कि वो अपने कलीक से हमेशे उसके रिलेशन्शिप के बार में जूट कहता था ली के बारे में किसी को भी पता नहीं था ये सब सुनकर ली को बहुत बुरा लगा वो निकलना ही चाहती थी तो सब को छोड़कर अपने घर आ जाती है घर में उसकी मदर ने सब को स्टोरेज का सामार रखा था मदर ने कुछ न्यू क्रास स्टार्ट किया ली इसका मजग उड़ाती है मदर कोई बात अच्छे नहीं लगती रात में डिनर कर तो अग ली ने अपने पैरनस को पता दिया एक कुछ दिनों के लिए मैं यही रहने वाली हूँ पैरनस कहते है कि तुम 30 साल की हो तुम ऐसे कैसे घर पर रह सकती हो ली ने कहा कि मुझे सिर्फ कुछ टाइम चाहिए उसने जीस तरीके से अपने लाइफ को एक्सपेक्ट किया था उस तरीके से कुछ हुआ नहीं है अब तक उसे लाइफ में एक सही डारेक्शन मिली नहीं वो अपने लाइफ से ज़रा सैड है तो इसलिए थोड़ा टाइम निकालना चाहती है उसके वादर इस बात के लिए बहुत ही सपोर्टिव थे ली के साथ टाइम स्पेंट करना उन्हें बहुत अच्छा लगता है अगली दिन ली अपने स्कूल के फ्रेंड टॉड से मिलने के लिए आई टॉड उसे देखकर बहुत ही खुश था टॉड आर्ड ग्यालरी में काम करता है तो उसने कितना भी ब्रेक लिया तो कोई भी फरग नहीं पड़ता उसने ली से पूछा कि तुम कितने दिनों के लिए यहाँ आई हुई हो ली गयती है इस सरा टाइम के लिए में यही रहूंगी टॉड ने उसके बॉइफ्रेंड के वारे में पूछा ली ने उसे सब कुछ सिच्वेशन बता दिये ली गयती कि अब तुम अपने सारे प्लांस कैंसर कर दो हमें मजे करने है हाई स्कूल में इनकी ग्रूप में और एक फ्रेंड थी जिसका नाम था मेल ली जाकर उसे मेल दिया अब वो असिस्टंट प्रिंसिवल बन गई थी तो उसे इस तरीके से देखना या उसके लिए बहुत ही वीर्ड था वो बिलियू ने गरबा थी कि मेल अब इतनी सुदर गई है क्योंकि हाई स्कूल में बहुत सारी अलग-अलग चीज़े वीर्ड चीज़े किया गरती थी ली ने उसे पुछा कि आज कल चल क्या रहा है मेल गयती है मैं और मेरे हजबन प्रिंगनन्ट होने का ट्राय कर रहा है सिक्स मंच हो गे पर फिर भी अब तक कुछ भी निउस ने आई इसी वज़े से आज कल वज़रा स्टेश रहती है ली ने उसे सिग्रेट ओफर की वो पहले लेने रही थी पर बाद में उसने ले ली वो भी थोड़े से फिर से मजे करना चाहती थी स्कूल में उसे स्टिक रहना पड़ता है सब कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ता है पर आज उसे बहुत ही फ्री लगा साम में सारे फ्रेंड्स मिलकर डिनर के लिए आए ली से उन्होंने बुचा कि अब तुमारा प्लान क्या है ली के दिक में फिर से लाइफगार्ड की जॉब करूंगी मेल ने कहा कि वो जॉब तुम है स्कूल में करती थी अब तुमें यह नहीं करना चाहिए ली वेसे भी ब्रेक पर है तो उससो कुछ भी जादा फरग नहीं परता यहाँ पर इस डिनर के वग मेल का हस्बन भी था मेल का इस तरीके से उसके फ्रेंड से मिलना है उससे जादा अच्छा नहीं लगता तो यह जैसा हमें पता है कि लीग और टॉड ही इतने जादा रिस्पोंसिबल नहीं है वो किसी भी टाइम पर खुछ भी कर सकते हैं अगली दिन ली ने लाइफ गार्ड का जॉब ले लिया वो आपर एक हैस्कूल के लड़के जो मिली जिसका नाम था लीडल जैसन जैसन यहाँ पूल के पास ही रहता था तो हमेशा वह यही पर आता रहता है ली जब सब बच्चों पर नज़र रग रही थी तो कुछ बच्चे भागते भागते गए उसने कहा कि तुम यहाँ पर भाग नहीं सकते तो सब बच्चों ने कागस को गिला करकर उसे बहुत मारा उसे बहुत सारी गालिया भी दी ली इन बच्चों को बैंड कर देती है और इसके बाद खुद रोनने लग गई थी थोड़ी देर में जब जेसन वापस आया तो उसे पुछता है कि क्या हुआ ली ने कहा कि वो एक छोटा सा बच्चा है जो गैंग्स्टर की तरह भेह उगाता है वो कहाँ बर रहता है मैंने उसे स्विमिंग पूल से बैंड कर दिया है जो भी हुआ था ये सारी चीज़ उसने जेसन को बता दी नेकसे में में मेल और उसके हस्बन को देखते है मेल आज राद ली और टॉड के साथ फिर से डीनर करने के लिए जाने वाली थी तो हस्बन कहता है कि जादा ड्रिंग मत करना मेल ने कहा कि इससे जादो कुछ फरक नहीं पड़ेगा पर फिर भी हस्बन के लिए मान जाती है आज एक शॉप के बार ली और टॉड को जेसन और उसके फ्रेंड्स मिले जेसन की फ्रेंड मैट ने कहा क्या आप हमें बीर दिलवानी के लिए हेल्प कर सकते हो टॉड ने कहा कि इसके बदले में हमें क्या मिलेगा हेल्प करने के बदले में टॉड को जॉइन चाहिए था ये बच्चे इसके लिए मान जाते है जब बाय करने के लिए रात में इसे पोचे तो उनके साथ मेल भी थी मेल ने इन बच्चों को देखा और वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो जाती है उसने कहा कि सारे बच्चे मेरे स्कुल में जाती है मैं वाइस प्रेसिडन्ट हो मैं इस तरीके से चीज़े नहीं कर सकती है तोड गैदा कि ज़्यादा वरी मत करो तबी जेसन और उसके फ्रेंड्स ने कहा कि अब हम स्कुल में नहीं आने वाले है वो ड्रॉब लेकर एक न्यू सीटी में जाने वाले थे तोड ने कहा कि अब यह तुम्हारे स्टुडन्ट नहीं है तुम ज़्यादा वरी मत करो पर फिर भी मैल इसे सपोर्ट नहीं कर सकती थी वो गाड़ी में ही रुकी मैल के साथ इन फ्रेंड्स में से एक फ्रेंड्स रुका हुआ था मैल उसे समझा दिया कि मेरा भी हाई स्कूल में जादा कॉंसेंट्रेशन नहीं होता था पर बाद में उसने बहुत अच्छे से स्टडी किया और अपनी लाइफ को अब उसने सुधार लिया है इस कर्वर्सेशन से इस बच्चे को अच्छी डारेक्शन मिली और वो स्कूल से ड्रॉप नहीं करने वाला ली टॉर्ड और जेसन के फ्रेंड्स ये सब आगे गए फिर स्मोक करते है ली ने जेसन को समझाया कि तुम्हें इस तरीके से जाना नहीं चाहिए अपने हाई स्कूल एजुकेशन को यहाँ पर कंप्लीट करना चाहिए अगर तुमने नहीं किया तो लाइफ हार्ड हो सकती है जेसन कहता है कि टाउन बहुत ही घटिया है हर कोई उन्हें हेट करता है ली ने कहा कि यह जो एक्स्पिरियंस है यह तुमारे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है तुम्हें हर कोई सपोर्ट कर रहा है तुम स्कूल में जा सकते हो तुम्हें कोई काम नहीं है स्मोक करने के बाद ली और टॉट जब फिर से वापस आया तुम मेल रोने लग गी तुम गहती है आज रात मुझे तुम लोगों के साथ मज़े करने थे वो ने अपनी सारी टेंशन बता दिया कि इस तरीके सो प्रेइनन्ट होने पा रही है इन्हें मेल के लिए बुरा लगा और घर आकर उसे रिलाइस करते है ड्रिंक्स वगरा करकर इन्होंने हैंग आउट किया और मेल को भी रात बहुत ही अच्छी लगी अगली दिन ली जब अपने काम पर आए तो जेसन का फ्रेंड मैट ही स्विमिंग पूल के पास ही सोय हुआ था ली ने उसे पुझा कि क्या हुआ तो मैट ने कहा कि मेरी मदर ने मुझे घर से पहार निकाल दिया मेल को चुटी थी और घर पर बोर हो रहा था तो ली और टॉट के साथ हो हैंग आउट करती है इन्होंने लॉंग ट्राइव ली और बहुत मजी किया ये जब वापस आये तो जेसन और उसके फ्रेंड्स को स्केट बोर्ट करने के लिए पुलिस ने अरेज़ किया था ली गे थी कि आप ये सब कर क्या रहे हो इस तरह के से आप इन्हें अरेज़ नहीं कर सकते हैं वो एक रिपोर्टर थी तो जेसे पुलिस भी डर जाते हैं और वहाँ से चले के इसके बाद ये सब फिर से हेंग आउट करते हैं इसमें आज मेल का हजबन भी था ये सब जो भी स्मोक कर रहे थे इम मेल की हजबन को अच्छा नहीं लगता ली और जेसन बात करते हैं ली ने जेसन से खाद तुम्हारा फ्यूचर का प्लान क्या है जेसन को कुछ भी पता नहीं था तो ली उसे लिक्चर देने लग गयी जेसन उसे खाodा था तुम ने सब कुछ प्लान करकर रखा था पर फिर भी तुम बहुत ही सैड हो ली इस पर कुछ भी बोल नहीं पाती गर पर आने के बाद मेल और उसके हस्वन के बीच में जगड़ा आ जाता है उसे लगता है मेल इस सिचुईशन को सिरेसली ले नहीं रही उसे खुद का ख्यार रखना चाहिए अगले दिन जब ली और जेसन ने पूल के पास हैंग आउट करे थे तो ली ने उस लीटल टाइगर को क्या हुआ था इसके बारे में जेसन को बताए जेसन कहता है तुमने जो आर्टिकल लिखा वो लोग पढ़ेंगे और नेक्स टाइम शायद कोई ऐसा नहीं करेगा उसके पास आकर उसे हग कर लेता है थोड़ी दिर में जिस छोटे बच्चे ने ली को सताय हुआ था वो उसके पास आकर उसे सौरी कहता है उसने बहुत ही रिक्विस्ट की तो ली ने फिर सो स्विंग पूल में आने के लिए अलोग कर दिया वो ली से गयता है कि प्लीज जैसन को पतातो कि मैंने आपसे माफी मांग किया वो मुझे तंग ना करे इसका मतलब है जैसन ने उसे धमका कर यहाँ भेचा हुआ था ली को यह सब बात बहुत ही स्विट लगी रात में बारिश होने लगे तो जैसन भी ली के कार में बैट गया था यह दोनों एक दूसरे के करीब आने वाले थे ली को यह रेलाइज हुआ और वो वहाँ से दूर चली जाती है फिर रात में अपने फ्रेंज के साथ स्विमिंग फूल पर आये ली और जैसन ने एक दूसरे को ही देख रहे थे ली वाशरों आये तो जैसन उसके पास आ जाता है जैसन ने बुचा कि अगर हम दोनों के बीच में कुछ हुआ तो क्या फरक बढ़ता है सब कुछ ठीक हो जाएगा वो फिर उसे किस कर लेता है और यही पर यह दोनों इंटिमेट हो गए आज रात ली घर पर बहुत ही लेट आयी थी तो उसकी मदर उस पर बहुत जादा गुस्सा हो जाती है उसने कहा कि तुम इस घर को होटेल की तरह ठीट नहीं कर सकती तुमें किस रिस्पॉंसबिलिटीज लेनी चाहिए मदर का कुछ काम था जो उसने फादर को दिया हुआ था पर फादर इसके बारे में भूल जाते है क्योंकि उन्हें ली के साथ टाइम स्पेंट करना है मदर इस बात से और भी जादा फ्रस्टेड़ होगे पर ली और फादर खुश थे क्योंकि आज उन्हें एक दूसरे के साथ हैंग आउट करने के लिए मिला स्विंग पूल पर आने के बाद ली जेसन के बारे में ही सोच रही थी इसी मुवमेंट पर एक छोटा सा बच्चा स्विंग पूल में गिर कया और इसका ध्यान नहीं था बाद में उसे और जल्दी से बचा लेती है घराते वक ली ने फिर से जेसन को देखा ये दोने एक लिक के पास आए जेसन कहता है कि वर्मान बहुत ही प्यूटिफूल है वहाँ पर में फीश वेकरा कैच करता था ये दोनों फिर से एक दूसरे को किस कर लेते है इसके बाद इनकी रिलेशनशिप कंटिनू हुई थी एक दिन ली ने जेसन से पूचा कि तुम कब जाने वाले हो जेसन कहता है कि एक दो विक में में निकल जाओंगा उसने कुछ पैसे सेव करकर रहे है उसके पास 400 डॉलर्स दे ली ने कहा कि इतने इनफ नहीं है तुम्हें एट लिस 1000 डॉलर्स चाहिए तुम थोड़े दिन यहीं पर रूख जा कुछ अगर और पैसे आजाएंगे उसके बाद चले जाना ली नहीं चाहती थी कि जेसन इतनी जल्दी यहां से चला जाए एक रात पार्टी पर मेल ने ली से का तुम ऐसा कुछ भी मत करना जो तुमें रिक्रेट करना पड़े ली कहती कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जेसन की फ्रेंड मैट को जल से जल इस ताउन से निकलना था टॉर्ड ने कहा कि मैं भी पहले इस ताउन से निकलना चाहता था पर यहां पर उस टक है उसकी जॉब है उसकी पैरेंस यहां पर है यहां से जान नहीं सकता वो मैट को साहरा दे रहा था पर उसके बाद उसे वहाथ लगाने लग गया मैट ने कहा कि मैं गे नहीं हूँ और वहाँ से चला जाता है गुष्य में जेसन के पास आया और कहा कि हमें कल के कल निकल जाना चाहिए जेसन कहता है कि मुझे और भी कुछ पैसे सेव करने है जरा एक दो विक्स लग सकते है मैट बेजा रहे इस सब बातों से बहुत ही साड हो किया ली के घर पर उसके पैरंस मिलकर एक रूम बनवा रहे थे यही दिखाने के लिए जेसन को ली लेकर आए ली के पैरंस अपने हतों से खुद बना रहे थे इसका मजाग ली ने उड़ाया यह सब बाते ली की मदर सुन लेती है और इस पर वो बहुत ज़्यादा अपसेट हो गई उसने कहा कि तुम इस तरह के से वापस कैसे आ सकती हो बचपन से लेकर आज तक मैंने तुम्हारा ख्याल रखा है तुम जब अपने जॉब करने के लिए तो मैंने खुद की आइडेंटिटी क्रियेट करने की कोशिश की अब तुम जब वापस आ गई हो तो सब कुछ प्रॉब्लम क्रियेट करें हो तुम्हारे फादर तुम्हें कुछ भी नहीं बोलेंगे क्योग तुम कितने भी दिन यहाँ पर हो उन्हें कुछ भी फरक नहीं पड़ता पर मदर को बढ़ता है ली एक छोटी बच्ची की तरह बहेव करती है यह मदर को अच्छा नहीं लगता उसनों इसे घर से बाहर निकाल दिया ली फिस जेसन की घर पर आके और यही पर अब वो रहने लग गई थी एक दुन उसे एवाड फंशन से एक मैसेज आता है उसने जो आर्टिकल लिखा था उसने उन्हें एवाड दिया है इसका प्राइस थाउजन डॉलर से है इसमें ये भी लिखा था कि आपने जनरलिजम छोड़ दिया यह सुनकर हमें बहुत ही बुरा लगा क्योंकि आप बहुत ही टैलेंटेड हो इसके बाद जेसन ली से मिलने के लिखा है और जब एक किस कर रहे थे तो टॉड इन्हें देख लेता है मेल आजकल अपने लाइफ के साथ जादा सीरियस नहीं है तो इस बात उसके हजबन को सही नहीं लगी उसने मेल से बुशा क्या तुम सच्चूस में प्रिगनंट होना चाहती हो मेल ने कहा कि हाँ होना चाहती हो हस्बन कहता है तो अभी क्या भी मेरे साथ इंटिमेट हो मेल ये नहीं चाहती थी तो इस पर इनका जगड़ा हो क्या सब कुछ बाते बताने के लिए टॉड के पास है बाते करते करते टॉड के मुझ से निकल जाता है कि लिए जेसन के साथ रह रही है इस बात से मेल बहुत ज़्यादा गुस्सा होगी इनके ग्रूप में वो भी इन्वाल्ड है अगर किसी को इस बारे में पता चला तो उसकी जॉब भी चाह सकती है वो गुस्से में ली के पास है जेसन भी वही पर था उसने जेसन से कहा तुम्हारे पैरंट्स के पास चलते है उन्हें ये सब चीज़े पता होनी चाहिए वो ली पर वे बहुत ज़्यादा गुस्सा थी उसने कहा कि तुम मेरी लाइफ क्यों डिश्ट्रा करना चाहते हो मैं स्कूल में तुम्हारी जेसी थी पर बाद में मैंने मेरी लाइफ को एक अच्छी तरीके से डारिशन दी है तुमने मेरी पूरी लाइफ बरबात कर दिये मेल इस सब चीज़े जेसन के फादर को बताने वाली थी, पर जेसन ने कहा कि मैं स्कूल को बता दूँगा, कि तुम हमसे ड्रग्स बाय कर रही थी, मेल इस बात से और भी ज़्यादा घुस्सा हो गए, एक दिन जब ली और जेसन जंगल में जाकर हैंग आउट कर रहे थे, त जेसन ने कहा, उसके बड़े ब्रदर ने भी सुसाइड की थी, अब और एक पूलिस ऑफिसर जाकर फिर से उसे वही न्यूज देगा, उसे बहुत बुरा लग रहा था, ली कहती हैं मैं बता कर आती हूँ, ली भी बाहर आकर बहुत रोए, क्योंकि उसने जेसन को रुकने क उसमें जाकर सो जाती है, उसके घर से जाने के बाद उसकी कैट मिसिंग थी, ये भी उसे मिल गई, जेसन ने जब इस स्कूल को छोड़ दिया, तम मैल उसके फादर से बात करती है, उन्हें फिर से समझाने की कोशिश करती है, जेसन को इस तरीके से स्कूल से मत निकाली है, जेसन के फादर ने कहा कि जेसन के लाइव में जज़ेड़ी बहुत सारे प्रोलम्स है यहाँ से दूर जाने का डिसीजन उसके लिए अच्छा होगा मेल ने ली और जेसन के बीच में जो भी हुआ इस सब की लिए हो सorी कहती है फादर कहते है लाइफ में इस तरीके से अजीब अलग-अलग चीज़े होती रहती है हमें इस पर इतना ज़ादा सोचना नहीं चाहिए जेसन के फादर के जाने के बाद मेल को मनाने के लिए उसका हस्वन आ गया उसे वो सौरी कहता है जिस तरीके से husband wife जगरते हैं उसके बाद एक दूसरे को माफ कर देते हैं उसी तरीके से इन दोनों ने भी एक दूसरे को माफ कर दिया था मेल ने अपने school के board को सारी situation समझाई थी पर इसमें उन्हें नहीं लगता कि मेल का कोई भी fault है तो इस वज़े से उसे वो fire नहीं करते हैं ली घर पर आये और सारे सामान को ठीक से रख देती हैं अपने mother के लिए उसने website वेगरा बना कर रखी थी mother को अच्छा लगा कि ली कुछ ना कुछ तो responsibility ले रही है ली अब घर में रह सकती थी मैट के funeral पर ली और मेल फिर से एक दुसरे से मिले ली ने मेल को sorry कहा और मेल उसे माफ कर देती है यह उसके बाद Jason के जाने का दिन आ गया था वो ली से मिलने के लिए ली को अपने article के ल process हो जाओगे इसके बाद ली भी अपनी city में फिर से वापस चली जाती है वो अपने काब में अच्छी थी पस्य ब्रेक अप की वज़े से जरा ब्रेक लेने के लिए यहाँ पर आई हुई थी तो फिर से वो लोट जाती है जेसन भी अपने टाउन में जाकर सही तरिके से सेटल हो गया था और ली के न्यूयोक के अड्रेस पर वो लेटर लिखता है इनकी relationship कैसी भी हो फिर भी एक दूसरे को life में आगे बढ़ने के लिए उन्होंने इंस्पार किया था इसे के साथ ये movie एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो से लगा तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजेगा ये बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification icon नहीं मत भूलेगा हम फीर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया